Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today English grammar. आज हम लोग english grammar जानेंगे। यहाँ से आपके 15 क्वेश्चंस होंगे। ये सभी क्वेश्चन ना केवल केवीएस के लिए बल्कि एनवीएस के लिए भी महत्वपूर्ण होंगे। अगर आप पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी, केवीएस और एनवीएस की तैयारी कर रहे हैं तो बेशक ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो हम लोग क्वेश्चन को जान लें। The number of that part is the answer. If a sentence is free from error then your answer is 4, that is no error. देखिए आपके चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें आपको एरर ढूंढनी है। आप क्वेश्चन को समझे। ये पहला क्वेश्चन है। ओके, फर्स्ट नंबर में could you please give me, first number ये कंप्लीट हो गया। A postal address second number में, of the Indian embassy New York, ये थर्ड नंबर में, और फोर्थ नंबर में नो एरर। आप इसका उत्तर दें फर्स्ट नंबर का, इसका सही उत्तर क्या होगा? Okay, its answer is second. अब देखिए मैं बता दूं आपको सेकंड क्यों होगा। किसी खास एड्रेस की चर्चा यहाँ की गई है। Could you please give me a postal address, यानी यहाँ पर किसी खास एड्रेस की चर्चा की गई है, यानी यहाँ पर हम क्या करेंगे, डेफिनेट आर्टिकल का प्रयोग करेंगे। यानी यहाँ पर एक जगह क्या होना चाहिए था, द होना चाहिए था। ओके, तो आप पहले एरर को, पहले एरर से आप अवगत हो गए। हम लोग आगे जान लें। आगे सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या है। Okay, short stories and poems first number में, of varying quality second number में, appears in dailies and periodicals third number में, और फोर्थ नंबर में नो एरर। आप इसका उत्तर दें, आप प्रश्नों को समझ लें सेकंड नंबर का, उसके बाद इसका उत्तर दें। Okay, its answer is third. देखिए इसका जो उत्तर होगा वो थर्ड होगा। यहाँ देखिए जो सब्जेक्ट है शॉर्ट स्टोरीज है, सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट यहाँ देखिए आपको लिखा हुआ है, सब्जेक्ट क्या है, शॉर्ट स्टोरीज है। ओके, और पोएम है, पोएम जो है यहाँ प्लूरल में है, यहाँ पोएम के साथ क्या लगा हुआ है, एस लगा हुआ है। यानी आप कह सकते हैं कि जो सब्जेक्ट है शॉर्ट स्टोरी और पोएम जो है वो प्लूरल में है। प्लूरल वर्ब यानी appear in डेलीज एंड पीरियोडिकल का प्रयोग होगा। Okay, appears in dailies and periodicals का प्रयोग होगा। तो यहाँ पर सही उत्तर क्या हो गया? थर्ड नंबर, यानी यहाँ पर प्लुरल वर्ब का प्रयोग होगा, यानी प्लुरल वर्ब क्या हो जाएगा, यहाँ पर एस हटेगा। ओके, और यहाँ जो डेलीज लिखे हुए वो हटेंगे, पीरियोडिकल्स हटेंगे। ओके, आप आगे जान लें, सेकेंड नंबर क्वेश्चन से आप अवगत हो गए। आप थर्ड नंबर क्वेश्चन को जान लें। थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ थर्ड नंबर क्वेश्चन है one of the first number में है, most dangerous disease second number में है, इज एड्स थर्ड नंबर में है और नो एरर फोर्थ नंबर में है। आप थर्ड नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is second. देखिए इसका उत्तर सेकेंड हो जाएगा। अब सेकेंड क्यों होगा, आपसे आपको मैं यह अवगत करा दूं। वन अप के बाद जो होता है प्लस यहाँ पर आप देख सकते हैं प्लुरल नाउन होता है। वन अप के बाद क्या होता है, प्लुरल नाउन। लेकिन आने वाला जो वर्ब होता है वह सिंगुलर में होता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डिजीज है, तो यहाँ पर क्या लग जाएगा, डिजीजेस हो जाएगा। ओके, तो यहाँ सही उत्तर क्या होगा, सेकेंड नंबर। आप फोर्थ नंबर क्वेश्चन को जाने। फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, four alternative are suggested for each question, choose the correct alternative out of the four. यानी आपको अल्टरनेटिव चुनना है। इन क्वेश्चन में से चार ऑप्शन दिए गए हैं। मैं क्वेश्चन को आपको बता दूं, throughout his career his performance, आप यहाँ गौर करें, हैज फेयरली बिन। पहला ऑप्शन क्या है, कॉन्सिस्टेंस, सेकंड नंबर में कॉन्सिस्टेंट, थर्ड नंबर में कॉन्सिस्टिंग, फोर्थ नंबर में कॉन्स्टिट्यूटेड। आप इसका उत्तर दें, सही उत्तर क्या होगा, आप इसका चयन करें। Okay, its answer is second, यानी जो उत्तर होगा वह होगा कॉन्सिस्टेंट। अब देखिए कॉन्सिस्टेंट क्या है, कॉन्सिस्टेंट जो है वह एडजेक्टिव है। ओके, अब इसका अर्थ क्या होता है, happening in the same way, जो घटित होता है एक ही तरीके से, and continuing for a period of time, और जो कुछ समय तक अवधि तक ये रहता है। क्या अर्थ होता है, happening in the same way and continuing for a period of time. तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, सेकेंड नंबर। आप फिफ्थ नंबर क्वेश्चन को जानें। I convey my thanks dash the members of the club, यानी आपको यहाँ ऑप्शन दिए गए हैं, फर्स्ट में फोर, सेकंड में ऑफ, थर्ड में टू, फोर्थ में अबाउट। आप इसका उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा।
ओके, देखिए आ, आप यहाँ गौर करें, यहाँ कॉन्वे दिया गया है और जो कॉन्वे है वो क्या है, वो वर्ब है। वो क्या है, वो वर्ब है। कॉन्वे क्या है, एक वर्ब है और कॉन्वे के साथ हमेशा क्या लगता है, प्रीपोजिशन टू लगता है। कॉन्वे के साथ प्रीपोजिशन क्या लगता है, टू लगता है। ओके, तो यहाँ सही उत्तर क्या हो जाएगा, थर्ड नंबर। इसका सही उत्तर फिफ्थ नंबर का क्या हो जाएगा, थर्ड, यानी to. I convey my thanks to the members of the club. Okay, अब सिक्स नंबर क्वेश्चन को जान लें। The government dash on this issue. First number में है इज डिवाइडेड, सेकंड नंबर में है आर डिवाइडेड, थर्ड नंबर में है इज बीइंग डिवाइडेड और फोर्थ नंबर में है डिवाइडेड। आप ग्रामर है, आप ग्रामर को समझें और उसके बाद इसका उत्तर दें। सिक्स नंबर का आप उत्तर दें। Okay, its answer is first is divided. अब इज डिवाइडेड क्यों हुआ यहाँ पर, इसे भी आप गौर करें। सिक्स नंबर में देखिए सब्जेक्ट क्या है, गवर्नमेंट क्या है, सब्जेक्ट है, वो सिंगुलर में है। ओके, तो अगर पैसिव वॉइस में देखा जाता है तो पैसिव वॉइस में क्या होता है, subject plus am is are plus V three, यानी आप यहाँ पर किसका प्रयोग करेंगे, वी थ्री का। Government is divided on this issue, यानी गवर्नमेंट को डिवाइड किया गया इस मुद्दे पर। तो यहाँ पर आप किस ग्रामर का प्रयोग करेंगे, subject plus am is are plus V three का। ओके, अब सेवन नंबर क्वेश्चन को जान लें। The student is yet to his home task. एक फर्स्ट नंबर में कंप्लीशन, सेकंड नंबर में कंप्लीट, थर्ड नंबर में कंप्लीट, फोर्थ नंबर में कंटिन्यू। आप इसका उत्तर दें। Student is yet to dash his home task. आप सेवन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third. देखिए जो कंप्लीट है इसका अर्थ होता क्या है, कंप्लीट का पूरा अर्थ क्या होता है, टू फिनिश, यानी इसका क्या अर्थ होता है, फिनिश। ओके, कंप्लीट का जो अर्थ होता है वह होता है फिनिश, यानी खत्म करना, समाप्त करना। ओके, तो और ये वर्ब है तो यहाँ क्या हो जाएगा, student is yet to complete his home task. हम लोग एट नंबर क्वेश्चन को जाने। In the following question out of the four alternative choose the one which best express the meaning the given word. यानी जो मीनिंग दिया हुआ है उसका बेस्ट एक्सप्रेशन आपको पता नहीं, इसका सही मीनिंग क्या होगा। अब यहाँ हार्ड दिया गया मीनिंग, आपको हार्ड का मीनिंग बतानी है। फर्स्ट है डिफिकल्ट, सेकंड है सिंपल, थर्ड है कॉमन, फोर्थ है इजी। आप बताएं इसका क्या उत्तर होगा।
एट नंबर का आप बताएं। Okay, its answer is first difficult. देखिए हार्ड जो है ये क्या है, ये एडजेक्टिव है। हार्ड क्या है, एक एडजेक्टिव है जिसका अर्थ क्या होता है, डिफिकल्ट, यानी क्या होता है, कठिन। हार्ड का अर्थ क्या होता है, डिफिकल्ट, यानी इसका हिंदी क्या होता है, कठिन। ओके, इसका हिंदी क्या हो जाएगा, कठिन। इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, फर्स्ट नंबर। हम लोग आगे जान लें नाइन नंबर क्वेश्चन को। ह्यूमरियस फर्स्ट हो जाएगा वीटी, सेकंड हो जाएगा इनोवेशन, थर्ड हो जाएगा फैशनेबल, फोर्थ हो जाएगा टिमिड। आप इसका उत्तर दें, इसका सही मीनिंग क्या होता है ह्यूमरियस का। Okay, its answer is first witty, यानी इसका अर्थ क्या हुआ, देखिए जो ह्यूमरियस है वो एडजेक्टिव है, वो क्या है, एडजेक्टिव है। ओके, और इसका अर्थ होता है हास्यकर, यानी विनोदपूर्ण, हास्यकर, यानी हास्यकर का मतलब जो हास्यप्रद हो, इसका हास्यकर होता है मीनिंग। ओके, हास्यकर यानी विनोदपूर्ण या हास्यकर इसका मीनिंग होता है। तो इसका सही अर्थ क्या हो जाएगा, वीटी। तो witty showing a sense of humour, इसका वीटी का मतलब क्या होता है, showing a sense of humour, यानी ह्यूमर को दर्शाना। ओके, आपको गेदर का मीनिंग बताना है, इसका सही मीनिंग क्या होगा गेदर का। स्कैटर्ड पहला ऑप्शन है, सेकंड है डिस्पर्स, थर्ड ऑप्शन है कॉन्ग्रीगेट और फोर्थ है सेपरेट। ओके, आप इसका सही मीनिंग बताइए टेन नंबर का। गेदर जो है वो एक वर्ब है, मैं आपको बता दूं गेदर क्या है, एक वर्ब है। ओके, इसका सही मीनिंग आपको बतानी है। इसका मतलब होता है इसका थर्ड नंबर यानी कॉन्ग्रीगेट। अब कॉन्ग्रीगेट का मतलब क्या होता है, गैदर का मतलब होता है एकत्र होना, to bring things together, collect. और कॉन्ग्रीगेट का मतलब होता है टू कम टुगेदर, इकट्ठा होना। इसका मतलब क्या हो जाता है, कम टुगेदर यानी इकट्ठा होना, कॉन्ग्रीगेट का तो सेम मीनिंग हो गया। ओके, हम लोग इलेवन नंबर क्वेश्चन को जाने। In the following question choose the word opposite in the meaning to the given word. यहाँ पर आपसे पूछे गए हैं ऑपोजिट मीनिंग गिवन वर्ड में। इलेवन नंबर में आप देखिएगा स्लेव है, इसका ऑपोजिट मीनिंग आपको बतानी है। फर्स्ट है सर्फ, सेकेंड है लैंडलॉर्ड, थर्ड है मास्टर, फोर्थ है टेनेंट। आप इलेवन नंबर का उत्तर दें, इसका सही उत्तर क्या होगा। ओके, Its answer is third, master. देखिए स्लेव जो है ये क्या है? नाउन है। स्लेव क्या है? नाउन है। और स्लेव का अर्थ क्या होता है इसे भी आप जानते हैं। इसका अर्थ होता है गुलाम। ओके, इसका क्या अर्थ होता है? गुलाम। इसे आप गौर करें, इसका जो अर्थ होता है वो होता है गुलाम। ओके, ये किसका अर्थ होता है? स्लेव का अर्थ होता है। आपसे अपोजिट मीनिंग पूछा गया है तो स्लेव का जो अपोजिट मीनिंग होगा वो क्या हो जाएगा? Master. A person who has a people working for him, यानी मास्टर कहते हैं हम उसे। ओके, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? Third number. Come to the twelve number. अब डीप का आपको अपोजिट मीनिंग बतानी है। फर्स्ट है शैलो, सेकेंड है हॉलो, थर्ड है स्टीप, फोर्थ है लो। आप बताइए डीप का क्या मीनिंग हुआ ट्वेल्व नंबर का? Okay, its answer is first. देखिए डीप का क्या अर्थ होता है? डीप का अर्थ होता है गहरा। इसका क्या अर्थ होता है? गहरा। डीप का यही अर्थ होता है गहरा। अब सैलो का अर्थ क्या होता है? सैलो का अर्थ होता है छिछला। ओके, डीप का अर्थ होता है गहरा और शैलो का अर्थ होता है छिछला, तो यानी ऑपोजिट मीनिंग तो हो ही गया यहाँ पर। ओके, यानी बॉटम वाले भाग को कहते हैं शैलो हम लोग। अब थर्टी नंबर क्वेश्चन को जाने। In the following questions group of four words are given. In each group one word is correctly spelled. Find the correctly spelled word. यानी आपको करेक्टली स्पेल्ड करना वर्ड को। यहाँ आप गौर करें, यहाँ बताया जा रहा है correctly spelled word. Thirty number question है। फर्स्ट है इल्यूशन, सेकेंड है इलोकेशन, थर्ड है इलोक्यूशन, फोर्थ है इलोक्यूटियम। आप देख लेंगे इसके स्पेलिंग को और इसके प्रोनाउंसिएशन को। आप थर्टी नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is third. देखिए जो थर्ड नंबर है इलोक्यूशन, इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है द एबिलिटी टू स्पीक। इसका अर्थ होता है ability to speak. Okay, ability to speak होता है इसका अर्थ क्या? इलोक्यूशन का। यानी ये जो वर्ड है वो सही है, बाद बाकी सभी जो वर्ड है वो गलत है। इसका अर्थ होता है the ability to speak clearly and correctly. Okay, come to the forty number question को जान। फोर्टी नंबर भी आपको स्पेल्ड वर्ड है, इसको आपको सुधार करनी है। फर्स्ट है जस्टा पोजीशन, सेकेंड है जस्टा पोजीशन, थर्ड है जेक्स्टा पोजीशन, फोर्थ है जाउस्टा पोजीशन। ओके, अब इसके स्पेलिंग, अब इसके प्रोनाउंसिएशन को देख लेंगे। फोर्टी नंबर का आप उत्तर दें। Okay, its answer is first. इसका जो उत्तर होगा ये सही स्पेलिंग होगा, यानी जस्टा पोजीशन। अब इसका अर्थ क्या होता है जस्टा पोजीशन का? Putting people things together to show contrast और न्यू रिलेशनशिप, सानिध्य जिसे हम लोग कहते हैं। मैं एक बार फिर से बता दे रहा हूं, putting, putting people things together to show और contrast a new relationship. Okay, come to the fifteen number. Okay, आप फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन को जाने। यहाँ पर भी आपको स्पेल्ड वर्ड, वर्ड बतानी है। पहला है हजार्डियस, सेकंड है हजार्डोस, थर्ड है हजार्डियोस, फोर्थ है हजार्डियस। आप इसके प्रोनाउंसिएशन और स्पेलिंग दोनों देख लेंगे, उसके बाद इसका उत्तर देंगे। आप फिफ्टीन नंबर का उत्तर दें। Okay, its answer is first. देखिए इसका उत्तर क्या होगा, फर्स्ट। अब इसका अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है डेंजर। इसका अर्थ क्या होता है? आप कह सकते हैं डेंजर। ओके, इसके अर्थ होता है डेंजर यानी खतरनाक। और एक वर्ड आप कह सकते हैं इन्वॉल्विंग रिस्क। ओके, आपने 15 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।